नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4 win में। रात के दस बजे का साथ और आइए करते हैं ctet की बात। आज हम करने वाले हैं विज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्न। हर बार की तरह इस बार भी प्रश्न है आपके प्रैक्टिस सेट से, तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेरे साथ सारे क्वेश्चंस को, इस पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसी प्रकार के प्रश्न आपके जो है निश्चित आते हैं, आएंगे और आए हुए हैं। और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब कर लीजिए study 4 win को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आप हमारी इस प्यारी सी फैमिली का हिस्सा बन जाएं हमेशा हमेशा के लिए। कोई भी डाउट होने पर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो बिना कोई देरी के शुरू करते हैं अपने आज के इस विज्ञान के प्रैक्टिस सेट को। और आज का पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। चारों कथन है आपके सामने, तो फटाफट से आंसर करिए कि इन चारों में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो आपका राइट आंसर है ऑप्शन फोर्थ, शरीर को सभी पोषक तत्व उपलब्ध कराने के लिए मांस पर्याप्त है। ये कथन सही नहीं है। ठीक, नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है। फिर से आपको असत्य कथन बताना है। इन कथनों में से जो भी असत्य कथन हो इन चारों में से, तो जो असत्य कथन है वो है आपका ऑप्शन फोर्थ, प्रोड्यूसर गैस सरल संतृप्त तथा असंतृप्त हाइड्रोकार्बनों जैसे एथिलीन, मीथेन, एसिटिलीन का मिश्रण है। यह कथन जो है वो असत्य है। एक ग्राम भार वाले पंख और एक ग्राम भार वाली कील दोनों में समान गतिज ऊर्जा है। दोनों वस्तुओं के संवेग के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही है। अगर हम दोनों के संवेग की बात करें तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा कथन सही होगा। तो जो सही है आपका वो है आपका ऑप्शन थ्री, भारी वस्तु में अधिक संवेग होता है। संवेग का आपका जो फॉर्मूला होता है वो होता है द्रव्यमान गुणा वेग। तो जिसका द्रव्यमान ज़्यादा होगा उसका आपका संवेग अधिक होगा। तो ऑप्शन थर्ड जो है वो आपका सही है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस, कपड़े धोने के साबुन में कौन सा लवण उपस्थित रहता है, ये बताना है आपको। तो फटाफट से आंसर कर दीजिए कि जो कपड़े धोने का साबुन होता है उसमें जो लवण है वो है आपका सोडियम कार्बोनेट। ऑप्शन फर्स्ट आपका सही है। जीन का मुख्य कार्य क्या है? जीन का आपको कार्य बताना है, सबसे प्रमुख क्या है। तो उसका सबसे प्रमुख कार्य है किसी कोशिका की विशेषता निर्धारित करना। ठीक, आनुवंशिक लक्षण जो हमारे प्रदर्शित होते हैं या जो आनुवंशिकता का जो वाहक है वो जीन होता है। तो किसी कोशिका की विशेषता को निर्धारित करता है जीन, और यही इसका प्रमुख कार्य है। किसी जलाशय में मछलियों को ध्यान से देखने पर लगभग सभी मछलियों के पंख एवं पूंछ चपटी होती हैं, जो इन्हें क्या करती हैं, जो इन्हें विकल्प दो व तीन दोनों ही सही है। जल के अंदर दिशा परिवर्तन में सहायता करती हैं तथा संतुलन बनाए रखने में भी सहायता करती हैं। ऑप्शन फोर्थ आपका सही है। एक सौ सत्ताईस है, मनुष्य की कोहनी केवल आगे और पीछे ही गति करती है क्योंकि इसमें अवस्थित होती है जो संधि होती है हमारे कोहनी में, वो बताना है कौन सी होती है। तो वो होती है आपकी हिंज संधि। ठीक, हिंज ज्वाइंट होता है, उसकी वजह से हमारी जो कोहनी है वो आगे और पीछे ही गति करती है। नेक्स्ट है, जब हम कोल्ड ड्रिंक यानी पेप्सी, कोका कोला आदि की बोतल का मुँह खोलते हैं तो गैस के बुलबुले तेजी से बाहर निकलने लगते हैं। वो गैस आपको बताना है कौन सी है।
तो वो गैस है आपकी कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक, C O two, C O two है जो तेज़ी से बाहर निकलती है। अगर आपको वीडियो दोस्तों पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। और जिन्होंने अभी तक जो है नोट्स नहीं प्राप्त किए हैं, नोट्स प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारा जो नंबर है nine four nine six three six nine three five six, इस पर आप जो है व्हाट्सएप कर सकते हैं और ऐसे ही बेहतरीन नोट्स पी डी एफ प्राप्त कर सकते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के। तो जल्दी से इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए और अपनी सफलता की चाबी प्राप्त कर लीजिए। आगे क्वेश्चंस को भी कर लेते हैं डिस्कस। एक सौ उनतीस है, किसी वस्तु के ताप को बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा निर्भर करती है, किस पर निर्भर करती है? तो ये आपके निर्भर करती है वस्तु के द्रव्यमान पर और उसके ताप की वृद्धि पर, यानी एक व दो दोनों ही सही है, ऑप्शन थर्ड करेक्ट है। दरवाजों तथा खिड़कियों पर भारी पर्दे इसीलिए लगाए जाते हैं क्योंकि क्योंकि अनुरणन कम हो जाता है, इस वजह से ऑप्शन फर्स्ट आपका करेक्ट है। वह कौन सा एंजाइम है जो तेल या वसा को फैटी एसिड यानी वसी अम्ल एवं ग्लिसरॉल में परिवर्तित करता है? उस आपको एंजाइम का नाम बताना है, तो वो एंजाइम है आपका लाइपेज, ऑप्शन आपका टू सही है। निम्न में से कौन सा एल ई डी से संबंधित नहीं है? जो एल ई डी से संबंधित नहीं है यानी लाइट एम्पलीफाइंग डायोड, L E D का कभी कभी फुल फॉर्म भी पूछ देता है, वो कथन आपको बताना है, तो वो आपका है option third. L E D C F L की अपेक्षाकृत महंगे होते हैं, तो महंगे नहीं होते हैं, सस्ते होते हैं, तो ये संबंधित नहीं है। अम्ल वर्षा होती है, अम्ल वर्षा क्या होती है? एसिड रेन, तो फटाफट से आंसर करिए। तो अम्ल वर्षा आपकी है बादल के जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषकों के मध्य प्रतिक्रिया के फलस्वरूप अम्ल वर्षा होती है। विटामिन बी वन की कमी से होने वाले रोग बेरी बेरी का प्रमुख लक्षण आपको बताना है क्या है? तो बेरी बेरी का आपका प्रमुख लक्षण है अस्थियों का मुलायम होकर मुड़ जाना, ऑप्शन थर्ड। और लास्ट क्वेश्चन है आज का एक सौ पैंतीस, यदि दो इलेक्ट्रोड जल में डूबे हों तथा उनके द्वारा विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर क्या होगा? तो हाइड्रोजन के बुलबुले धन सिरे पर उत्पन्न होते हैं, ऑप्शन टू सही है। तो ये था हमारा आज का विज्ञान का प्रैक्टिस सेट। आशा है मुझे आपको ये पसंद आए होंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को मेरा एक प्यार भरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत। कल फिर मिलते हैं रात में दस बजे। शुभ रात्रि, अपना ख्याल रखिए। सत्यमेव जयते। नमस्कार।